तो यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा खुशखबरी है वो स्टूडेंट्स के लिए जो क्लास इलेवेंथ में मैथमेटिक्स को लेकर आगे पढ़ाई करना चाहते हैं। तो CBSE की तरफ से ये इंपॉर्टेंट नोटिस जो है ये जारी किया गया है 25 मई 2023 को, यानी कि कल को ये नोटिस दिया गया है। तो इस नोटिस में CBSE के द्वारा क्या बताया गया है इसे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी दबा दे, क्योंकि इस चैनल में आपको CBSE और ICSE से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो इस नोटिस में CBSE के द्वारा ये कहा गया है कि 10 जनवरी 2019 को एक नोटिस के द्वारा ये बताया गया था कि क्लास टेंथ के जो मैथमेटिक्स जो होंगे वो दो लेवल के होंगे, एक होगा आपका स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स, दूसरा होगा आपका Basic mathematics. और जो बच्चे क्लास टेंथ के बाद इलेवेंथ ट्वेल्थ में आगे मैथमेटिक्स को लेकर पढ़ना चाहते हैं उन्हें स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेना होगा, और जो बच्चे मैथमेटिक्स नहीं पढ़ना चाहते सीनियर सेकेंडरी में यानी कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, वो Basic mathematics ले सकते हैं। यानी कि जो बच्चे स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेंगे वही मैथमेटिक्स को कैरी ऑन कर सकेंगे आगे, और जो बच्चे Basic mathematics को लेकर पढ़ रहे हैं वे एलेवेंथ और ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स नहीं पढ़ सकते। लेकिन कल 25 मई 2023 का जो नोटिस है, ये जो नोटिस सभी CBSE एफिलिएटेड स्कूल्स के लिए है, यानी कि उन उन स्कूल्स के प्रिंसिपल्स के लिए, और इसमें क्लियरली ये कहा गया है कि अगर कोई स्टूडेंट्स Basic mathematics को लेकर टेंथ पास किया इस साल और वो अगर आगे मैथमेटिक्स को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप उसे कंटिन्यू करने, यानी कि इस साल जो भी बच्चे Basic mathematics को लेकर पढ़ा था वो बच्चे भी आगे मैथमेटिक्स को कैरी कर सकते हैं, यानी कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स पढ़ सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर ये ध्यान देना कि ये जो छूट है ये इस सेशन के लिए सिर्फ दिया गया है, यानी कि 2023 और 2024 के सेशंस के बच्चों के लिए। और नेक्स्ट सेशन यानी कि 2024-2025 के सेशन के लिए सेम रूल लागू होगा, यानी कि जो बच्चे स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेकर पढ़ेंगे वही मैथमेटिक्स को आगे पढ़ पाएंगे, ठीक है। लेकिन बच्चों मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आपका मार्क्स अगर सही नहीं है, यानी कि आपने Basic mathematics लिया और आपको एनफ मार्क्स नहीं मिलता है, लेकिन अगर स्कूल को लगता है कि आपको Basic mathematics में एनफ मार्क्स नहीं मिला या फिर स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स में एनफ मार्क्स नहीं मिला और आप मैथमेटिक्स के लायक नहीं हो, यानी कि आप नहीं पढ़ पाओगे, तो आपको मैथमेटिक्स सब्जेक्ट नहीं मिल सकता है। तो यहाँ पर स्कूल डिसाइड करेंगे कि कितने, ऑब्वियसली यहाँ पर क्या है, आपको मार्क्स दिया जाएगा कि आपको इतना मार्क्स होना पड़ेगा तभी आप जाकर क्लास इलेवेंथ में मैथमेटिक्स ले पाओगे, ठीक। ऑब्वियसली इस नोटिस में स्कूल्स के प्रिंसिपल को क्लियरली ये डायरेक्ट किया गया है कि अगर बच्चे में एबिलिटी नहीं है, अगर बच्चे का सही मार्क्स नहीं है, तो आप उसे मैथमेटिक्स लेने से रोक भी सकते हो। तो यहाँ पर Basic mathematics लेने वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा खुशखबरी है। तो अगर आपने Basic mathematics लिया और आप मैथमेटिक्स पढ़ना चाहते हो, आप कैरी ऑन कर सकते हो।